कुकू टीवी पिताजी आपको बेचने ही क्यों है मेरे साथ घर पर वक्त गुजारा कीजिये न अगर मैं तुम्हारे साथ घर में वक्त गुजारूंगा तो हमारे घर खाना कैसे बनेगा बेटा रागव सोचते हुए अपने घर से गाउं की तरफ चला जाता है और वहां जाकर देखता है क की यह भगवान इतनी गर्मी है गर्मी का महीना आने को अभी 15 अगर नहीं और उससे पहले ही इतनी गर्मी पतानहीं आगे क्या होगा तभी एक महिला वहां पर मटक का लेकर आती है और कहती है अब क्या बताऊं रागव भाईया पूरे गाउं में पानी भी है और हमें पास के गाउने भी पानी देने से मना कर दिया है गर्मी बढ़ते ही जा रही है खेज सारे बंजर पड़े हैं कहीं ऐसा ना हो कि कोई प्यास से अपने प्राण ही जाग दे सच कहा रागो भाईया आपने कुछ ना कुछ तो गाउं की सुरक्षा के लिए सोचना ही ह और तो और हमारे गाउं के पशु भी पानी के बिना प्यासे रह रहे हैं मेरे घर पर थोड़ा सा पानी रखा हुआ है मैं उन पशुओं को पिला देता हूं उससे कम से कम उनकी दुआय तो लगेंगी रागो घर जाकर अपने घर से एक बाल्टी पानी लेकर गाउं के काश हमारे गाउं में बर्फ होता मैं तो बर्फ से ही सारा काम करती लेकिन ऐसा कहां संभव है ये मुम्किन नहीं है बेटा पिता जी एक बार आपने ही कहा था कि अगर कुछ ठान लो तो सब कुछ मुम्किन हो जाता है रम्या की बात सुनकर राघाव अपने गाउं से बाहर चला जाता है और वहाँ जा कर देखता है कि उस गाउं का सरपंच पानी बेच रहा है आओ आओ ले लो ठंडा ठंडा पानी खरीद लो इस बेहाल गर्मी में अपनी प्यास बुझाओ आजाओ आजाओ अरे सरपंच साहब आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन आपके पास पानी कहां से आ रहा है तुमाम खाओ ना गुठलियां क्यों गिन रहे हो अब मुझे भी दो ठंडे बॉटल पानी दे दीजिए मेरी बच्ची इस चीज से बड़ी खुश होगी राखव सरपंच के यहां से पानी लेकर अपने घर जाता है और सब बड़े चाओ से पानी पिते हैं तब उनके घर उनके गाओं की महिला आकर कहती है क्या बात है सब ठंडा ठंडा पानी पी रहे हैं देख लो, क्या जमाना आ गया है, घर में शर्वत प्या करते थे, अब पानी पी रहे हैं। इतनी गर्मी के हाहा कार में भी, पता नहीं सरपन जी, कहां से ठंडे पानी बेच रहे हैं। उन्हें पानी बेचते देख, मेरा तो जी ही घबरा रहा है। ये बात मेरे भी मन में आई, लेकिन वो भलाई का काम कर रहे हैं ना। अगर भलाई का काम है, तो रुपिय क्यों ले रहे हैं। वो कहते हैं ना, घोड़ा अगर घास से दोस्ती करेगा, तो खाएगा क्या। और आज तो मैं भी उनके पास नौकरी मांगने जा रहा हूँ, घर में कुछ तो आना जाएगा। रागो सरपंच के पास नौकरी मांगने चला जाता है। उस वक्त सरपंच और उसकी पत्नी घर के आंगन में खड़े होकर बाते कर रहे थे। सुन रही हो ना भागयवान, कुछ दिन और गावालों को लूट कर हम माला माल हो जाएंगे। मैं तो सोच भी नहीं सकती कि उस बक्री के श्राप की वज़े से हमें इतना मुनाफ़ा हो रहा है। जब तक उस बक्री को तुम उस बर्फ की खदान में रखोगी तब प्लग हमें ऐसे ही बर्फ मिलता रहेगा। घर के पास खड़ा राखव सारी बाते सुनकर दंग रहे गया। मैंने सर्पन जी को भगवान का रूप समझा था लेकिन ये तो पूरे के पूरे दानों निकले। मुझे ये सारा माजरा समझना पड़ेगा। आखर ये वर्फ की खदान है क्या। अगले दिन के सुबह होते ही राखव सर्पन जी का पीछा करने लगा। और देखा कि सर्पन जी जंगल से होता हुआ एक बड़ी सी गुफा की दरफ जा रहा है। जहां से बकरी के मिम्याने की आवाज आ रही है। ये बकरी के आवाज कैसी। तरह ये वही बकरी तो नहीं। जिसके बारे में सर्पन्च और सर्पन्चाईन बात कर रहे थे। सर्पन्च बर्फ की खतान में जा चुका था। राखव भी उनका पीछा करते हुए अंदर चला गया। और वहाँ जाकर देखा तो बकरी ठंड की वज़े से बुरी तरह से काप रहे थी। तुम चाहे जितनी भी मिम्यालो मैं तुम्हें बाहर नहीं निकालने वाला। तुम अंदर हो इसी वज़े से बाहर हम मजे मार रहे हैं। यह क्या हाल कर रखा है आपने सर्पन्च जी। मैं आपकी सारी बाते जान गया। उस बकरी को छोड़ दीजिए। वरना मैं पूरे गाउं को यह सारी बात बता दूँगा। रुक जाओ रागाउब। ऐसा मत करना। पहले मेरी बात तो सुन लो। तब तुम्हें जो करना होगा वो करना। तब जाकर सर्पन्च ने सारी बाते बताई। मैं और मेरी पत्नी एक बार जंगल में जा रहे थे। तब एक साधू बाबा इस बकरी को लेकर खड़े थे। बालक, मेरी बकरी प्यास से जूज रही है। क्या तुम इसे पानी पिलाओगे। जी, ये लिजिए। लेकिन मेरे पास सिर्फ थोड़ा सा ही पानी बचा है। बालक, तुम्हारे पास जितना है, उतना ही पिला दो, कोई बात नहीं। और जैसे ही मैंने उन्हें पानी पिलाया, उस साधूने मुझे आशिरवात दिया। और कहने लगा, इस जंगल के पास वाली कुफा बर्फ की हो जाएगी। लेकिन तुम्हें मेरी इस बकरी को पालना होगा। और अगर तुम इस बकरी को बाहर लेकर आए, तो बर्फ की ख़दान मिट्टी की हो जाएगी। और तुम्हारी पत्नी पर धर्म संकट आशाएगा। इस बकरी की देखवाल तुम्हें तब तक करनी है। जब तक मैं हिमाले से जड़ी बूटिया लेकर वापस नहीं आशाता। इतना कहकर वो साधू बाबा वहां से अद्रिश्य हो गए। सरपंच की बात सुनका राघव भी सहम गया। और सरपंच से कहने लगा। ये आप क्या कर रहे हैं। इस बकरी की जान हमें बचानी होगी। ज्यादा दिन बर्फ में रहने से भी तो उसकी मौत हो सकती है। इसे बाहर ले चलिए। नहे ऐसा मत करो। मेरी पत्नी की जान खत्रे में आ जाएगी। मैं तुम्हारी एक नहीं सुनने वाला। मुझे इसे ले जाने दो। राघव सरपंच को धक्का देकर उस बकरी को बाहर लेकर चला गया। जैसे ही राघव बाहर गया। पूरी बर्फ की खदान मिट्टी की हो गई। ठंड के कारण बकरी कांप रही थी। राघव ने उसे धूप में खड़ा किया ताकि उसे थोड़ी गर्मी लगे। और जैसे ही बकरी को गर्म हुआ लगी। बकरी खुद से कहने लगी। मैं.. मैं.. राघव मुझे बचाने के लिए धन्यवाद। मैं एक मायावी बकरी हूँ। तुमने मुझे बचाया, इसलिए मैं तुमें एक वर्दान दे रही हूँ। तुम बोल कैसे रही हो, और तुम्हें मेरा नाम कैसे पता है। मैं लोगों को देखकर उनका नाम और काम पता लगा लेती हूँ मेरा वर्दान ये है कि तुम्हारी सारी चादरे अब बर्फ की हो जाएंगी जहां मैं खड़ी हूँ उस जगह की मित्ती को ले जाकर अपने चादरों में डाल दो वो सब बर्फ की हो जाएंगी और मुझे यही जंगल में छोड़ कर चले जाओ और सरपंच अब तुम्हारी पत्नी सुरक्षित है क्या सच तुम्हारा लाख लाख शुक्रिया मैं उन बर्फ की चादरों से लोगों की भलाई करूँगा पूरे गर्मी में सब को चादर बाटूँगा राख वो उस बकरी की कदमों की मिट्टी को ले जाकर अपने घर की चादरों पर डालने लगा देखते ही देखते सारी चादर बर्फ की बन गई मैं ये सारी चादर सब को बाट दूँगा अपसे इस कडाके की कर्मी में कोई प्यास से नहीं जुजएगा लगता है आपने अपनी मन की ठानी हुई बात पूरी कर हिली इतनी सारी बर्फ की चादर आपने बनाई कैसे ये एक मायावी चादर है जो हमेशा बर्फ की रहेगी खुरे अब मैं इस बर्फ की चादर को लपेट कर खेलूंगी राखों ने बर्व की चादर पुरे गाउं में बाटी, पुरे गाउं से गर्मी का कहर खतम हो गया और राखों और सरपंज खुशी-खुशी रहने लगे एक गाउं में बबलु नाम का एक लड़का रहता था बबलु अनात था, वो गाउं वालों की भैस, गाय, बक्रियां चराता था बदले में गाउं वाले बबलु को तीज तेवार पर घर बुलाकर खाने को मिठाई वगेरा दे दिया करते थे बबलु मिठाई खाकर खुश रहता और जानवरों को चलाते हुए जंगल में बैठा बासुरी बजाता रहता था एक दिन गाउं में वसंत पंचुमी का उत्सर था उस दिन बबलु को धेर सारी मिठाईया मिली जब बबलु जंगल में बैठकर मिठाई खा रहा था तो एक बुढ़ा आदमी बबलु के पास आया बेटा ती चार दिन से भूगा हूं कुछ भी नहीं खाया है थोड़ी मिठाई मुझे भी देदो बबलु ने अपनी आधी मिठाई उस बुढ़े आदमी को दे दी जैसे ही आदमी हाथ में मिठाई लीता है वो एक बन बेवता में बदल जाता है तुम बहुत दयालू हो बबलु तुमने बिना सोचे समझे अपनी आधी मिठाई मुझे दे दी बन देवता बबलु को तीन टोक्रियां देते हैं पहली टोक्री में आंधी और तूफान है दूसरी टोक्री में बारिश और ओले है तीसरी टोक्री में आग है ऐसा कहकर बन देवता गायब हो जाते है बन देवता न तो कहा था कि वो मुझे चार चीज़े देंगे चलो कोई बात नहीं, तीन चीज़े ही काफी है बबलु अपने बास बच्ची पूरी मिठाई नहीं खा पाता है और मिठाई को जमीन में गाड़ कर चला जाता है जब बबलु अगले दिन उस जगे पर आता है तो वह देखता है कि जहां उसने मिठाईया गाड़ी थी वहाँ एक मिठाई का पेड उगाया है जिस पर धेर सारी मिठाईया लगी हुई है लगता है ये वन देवता का चोथा नाम है बबलु पेड पर चड़ जाता है और मिठाई घाने लगता है उसी समय जंगल से एक बूर्ही राक्षसी गुजर रही थी उसने बबलु को देख लिया अरे आज तो बहुत बढ़िया शिकार मिला है इसकी तो मैं मसालेदार सबजी बना कर खाऊंगी लेकिन पहले इसे पेड से नीचे उतार ना होगा बूर्ही राक्षसी उस संगर और पर रूर धारन करके मिठाई के पेड के पास जाती है और बबलु से कहती है अरे बबलु बेटा फेड पर इतनी मिठाई लगी हुई है अगर तु थोड़ी मिठाई तोड़कर मुझे भी दे देता तो मैं भी खा लेती मैं मिठाई नीचे फैंक देता हूँ तुम खा लेना अरे बेटा अगर तुम इठाई तोड़कर नीचे फेगेगा तो मिठाई गंदी हो जाएगी तो तुम अपना आचल फैला लो, मैं उसमें फैंक देता हूँ बेटा, मेरा आचल गंदा हो जाएगा, उसमें से महक आने लगेगी तो थोड़ी मिठाई मुझे नीचे उतर कर दे दे बबलू बुड़ी राक्षिसी के छल कपट को नहीं समझ पाता जैसे ही वो पेड से नीचे उतरता है, बुड़ी राक्षिसी अपने असली लूप में आ जाती है और बबलू को एक बोरे में बंद कर लेती है वो बबलू को पोरे में बंद करके अपने घर ले जाती है सुनचन्दा, इस बुड़ी में मैं शिकार पकड़ कर लाई हूँ इसको पहले बान दे, फिर इसका सेर काट दे और इसकी सबजी बना लेना, खुब मसाले डाल कर, मैं अब ही नहा कर आती हूँ बुड़ी राक्षेसी नहाने चली जाती है लड़की जब बुरा खोलती है, तो वो देखती है कि उसमें बबलू नाम का एक सुन्दर लड़का है लड़की को बबलू के उपर दया आ जाती है दोनों में कुछ तेर बातचीत होती है ये राक्षेसी मेरी कोई नहीं है कई साल पहले ये गाउं से मेरी मा को पकड़ कर लाई थी मैं उस समय अपनी मा के पेट में थी वही पर मेरा जन्म हुआ राक्षेसी मेरी मा को खा गई और इसने मुझे अपना गुलाम बना लिया यह मुझसे अपने घर के सारे काम करवाती है बबलू और चंदा मिलकर राक्षसी के घर से भाग जाते है जब राक्षसी नहा कर लौटती है तो देखती है कि चंदा और वो लड़का दोनो गायब है लगता है दोनो मिलकर भाग गए राक्षिसी उनके पीछे पीछे जाती, चन्दा पीछे मुड़ कर देखती है राक्षिसी तो हमारे पीछे आ रही है, अब क्या करें? तभी बबलू को वन देवता की दी गई तीन टोकरिया ध्यान आती है तुम चिंता मत करो, मैं अभी इस राक्षिसी को भगाता हूँ बबलू सबसे पहने आंधी और तूफान की दोगरी खोलता है लेकिन तेज आंधी और तूफान के बीच भी राक्षिसी हार नहीं मानती वो उन तोनों का पीछा करती रहती है लगता है ये ऐसे नहीं मानेगी फिर बबलू बरसां और ओने की टोगरी खोलता है राक्षिसी घायल हो जाती है लेकिन फिर भी पीछा करना नहीं छोड़ती बबलू और चंदा भागते भागते गाउं पहुचाते हैं गाउं वाले उनके पास आते हैं और उनसे बूचते हैं क्या हुआ बच्चों क्यू भाग रहे हो बूरी राक्षिसी हमें मानने के लिए हमारा पीछा कर रही है अरे हम सब भी राक्षिसी की आतंक से बहुत परेशान है चंदा अब मजबूरी में हमें इस राक्षिसी को मारना ही पड़ेगा गाउं वाले भी इससे परेशान है और अगर हम इसे नहीं मारते हैं तो ये हमें मार डालेगी तो बब्लू अंत में आग की चोकरी खोल देता है बूरी राक्षिसी चल कर मर जाती है तब ही गाउं के मुख्या भी वहाँ पहुचते है बच्यों तुमने बहुत अच्छा काम किया है गाउं वालों को बूरी राक्षिसी से मुक्त करा दिया वो अक्सर हमारे जानवर खा जाया करती थी इनाम के रूप में मैं तुमें एक घर दे रहा हूँ गाउं वाले बबलू और चंदा की शादी करा देते हैं फिर बबलू और चंदा घर बसा कर खुशी-खुशी रहने लगते हैं सुल्तानपुर के गाउं में दिलशेर और शमशेर दो भाई रहा करते थे इनके पिता जम्मीदार थे इसलिए दोनों के पास करोडों की संपत्ति थी यही संपत्ति दोनों भाईयों के बीच जगड़े की वज़े बन जाती है दिलशेर की पत्नी सुभाव में तेज तर्रार है दिलशेर हमेश अपनी पत्नी का कहना मान कर उसे खुश रखने की कोशिश करता है दिलशेर के दो बच्चे हैं जिनमें एक बेटा साथ साल और एक बेटी पात साल है दिलशेर का छोटा भाई शमशेर स्वभाव से सीधा और भाई का आग्याकारी है शमशेर की अभी शादी नहीं हुई है इसी का फाइदा उठा कर दिलशेर की पत्नी शमशेर को रास्ते से हटा कर उसकी समपत्ती पर कबजा करना चाहती है दिलशेर और पत्नी के बीच शर्यंत्र की रूप रेखा बन चुकी है इसलिए शमशेर गाउं के बाहर एक जादूगर से मिलने जाता है दिलशेव जादूगर की कुटिया में आया है यहाँ जादू करने का सामान जैसे खोपड़ी, काला कपड़ा रखा है और आग जल रही है सामरी खुश हुआ, तुम अपने भाई को रास्ते से हटाने आये हो जादूगर सामरी, तुम तो सब जानते हो हाँ, मैं सब जानता हूँ तुम अपने भाई को मार कर उसकी संपत्ति को हरपना चाहते हो सामरी, वो मेरे सोतेला भाई है, इसलिए मुझे उससे कोई हमदर्दी नहीं है बताओ, मुझे से क्या चाहते हो मेरे भाई, शमशेर को हाँ, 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 ह उसकी सेवा करनी होगी, उसे घास खिलाने के लिए गाउं से दूर जंगल ले जाना होगा ये काम तुम मुझे 40 दिन तक करना होगा ना? हाँ, तब ही तुम अपने मकसद में सफल हो पाऊगे ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगा, इसका इनाम तुम्हें मिल जाएगा दिलशेर अपने भाई शमशेर को जादूई राख खिला कर उसे बकरा बना देता है शमशेर जो अब बकरा बन क्या है, वो अपने भाई के इस अत्याचार को चुप चाप सह लेता है कोई शिकायत नहीं करता, शमशेर बकरा जरूर बन क्या है लेकिन वो अपने भाई से इंसानों की जुबान में बात कर सकता है दिलशेर की पत्नी शमशेर को बकरे की रूप में देखकर खुश होती है दिलशेर बकरे को चारा खिलाने के लिए काउं से बाहर लेकर जाता है शमशेर चलो जल्दी से चारा खाकर अपना पेट भर लो भाईया आपने ऐसा क्यों किया मुझसे मेरी संपत्ती मांग लेते मैं कभी इंकार नहीं करता ज्यादा हरीश चंदर बनने की ज़रूरत नहीं है तुप चप घास खा और अपना पेट भर क्या मुझसे जिंदगी भर ऐसे ही बकरा बन कर जीना होगा नहीं तुम्हारी कहारी जल्दी खत्म हो जाएगी हाँ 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 अम्मी शमशेर चाचा कहा है कल से दिखाई नहीं दे रहे तुम्हारे चाचा काम करने दूसरे गाउं गये है आप वो यहां नहीं आएंगे यह अपने घर में बकरा कहां से आया है चुप रहो वेकार की बात नहीं करते समशेर कहां है यह प्रस्न पहेली बन गया है हम उसके पडोसी हैं हमें हर बात की घबर रहती है लगता है उसे संपत्ती के लालट में कहीं गायब कर दिया है कुछ दिनों से दुलशेर के घर में एक बकरा आ गया है भाई का गायब होना और बकरे का आना इसमें कोई रहस्य जरूर है अरे भागवान जैसे पानी में लकडी नहीं डूपती वैसे ही सच बाद भी कभी नहीं छुपती आप सही कह रहे हैं आज नहीं तो कल शमशे की सच्चाई सब के सामने आ ही जाएगी दूसरों की चिंता में हम अपनी नीन क्यों उनाए चलो हमें तो सोना है जादूगर की शर्त के अनुसार दिलशेर बकरे को रोज चारा खिलाने जंगल ले जाता है ऐसा करते हुए आज उसे 30 दिन से ज्यादा हो गए है आज दिलशेर का बेटा जंगल घूमने की जित करके साथ आ गया बकरा जंगल में घूमने जाता है और साथ में उसका बेटा भी है बक्रा जंगल में घास चड़ता है, वहीं एक नदी भी है, दिलशेर बैठा है, उसका बेटा खेलते हुए कब नदी में चला जाता है, दिलशेर को पता ही नहीं चलता, बेटा पानी में डूपते हुए चिल्लाता है, दिलशेर बेटे को बचाने के लिए भागता है, लेकिन उसे तैरणा नहीं आता इसलिए किनारे पर खड़े होकर यह बेटे को पुकारता है बक्रा यानि शम्शेर डूपते हुए दिल्षेर के बेचे को बचाने के लिए नदी में कूच जाता है और उसे बचाकर नदी के किनारे ले आता है दिल्षेर अपने बेटे से मिलकर रोता और बक्रे की तरफ देखता है दिलशेर बक्रे को भी गले लगा करोता है और अपने बेटे के साथ वापस आने लगता है दिलशेर बक्रा और बेटे के साथ खाने जंगल से वापस आता है जंगल की रास्ते में उसे दाहारता हुआ शेर दिखाई देता है जिसे देखकर दिल मेरा अश्कार बक्रा इसे मेरे हवाले कर दू नहीं मैं इसे तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता देखो मुझे बहुत भूग लगी है मैं सर्फ बक्रा खाकर अपना पेट भर लूँगा अगर तुम मुझे गुस्था दिलाओगे तो मैं तुम तीनों को खाया जाऊंगा शेर जी शेर जी आप दूसरा शिकार ढूंड देजे शेर जी नहीं मैं यही बकरा खाऊंगा शेर जी आप मुझे खाकर अपना पेट भर लीजिए लिकिन मेरे भाई और मेरे बच्चों को जाने दीजिए ठीक है मैं तुम्हें खाकर शान्त हो जाऊंगा नहीं शेर जी नहीं इसे मत खाना इसके बदले मुझे खा लो मुझे अपनी भूग मिटानी है जल्दी करो शेर जी आप मेरा शिकार करो नहीं नहीं मेरा शिकार करो इस बकरे को छोड़ दो शेर आप मेरा शिकार करो तम दोनों आपस में तै कर लो किसे मरना है मेरा समय खराब मत करो शेर हमेशा बकरे कोई खाता है नहीं शेर आदमी को भी खाता है तुम बकरे को बचाने के लिए अपनी जान दे रहे हो अहां शेर जी क्योंकि ये बकरा नहीं इसके पीछे मेरे लालच और स्वार्ट की कहानी है। मेरे कहने से एक जादूगर ने मेरे भाई को बकरा बना दिया। हाा, दौलत के लालच में तुमने ऐसा किया। हा, हा, दौलत के लालच में मैं अन्धा हो गया था। तो फिर इस बकरे के लिए अब मम्ता क्यों जाग रही है तो कि इसने मेरी और मेरे बेटी की जान बचा कर मेरी आखे खोल दी तब ही शेर अचानक जादूगर बन जाता है जिसे देखकर सब हैरान हो जाते हैं जादूगर सामरी तुम तुम यहां क्यसे आगए हा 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 मैं तुम्हारी परिक्षा लेने आया था और तुम इस परिक्षा मे पास हो गए तुम्हारे अंदर का शैतान मर गया है हाँ जादुगर मेरे अंदर माया की लालच भाई से दुश्मनी ये सब खत्म हो गई है तुम मेरे भाई को वापस कर दो लेकिन तुम्हारी लालची पत्नी उसको मैं समझा दूँगा क्रिप्या करके इसे बखरे से आदमी बना दो कहकर हाँ जोड़ता है और भावुख होता है हाँ जादुगर अंकल मेरे चाचा को वापस कर दो ठीक है मैं इस बखरे को वापस आदमी बना देता हूँ कहकर जादुगर कोई मंत्र पढ़ता है और अपना हाथ बखरे के उपर घुमाता है उसके हाथ से लाइट निकलती है और बकरा वापस आग्मी यानि शमशेर बन जाता है दिलशेर और बेटा खुश होते हैं दिलशेर शमशेर को गले लगा कर रोता है भाई मुझे माफ कर दो भाई मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है जा जा सुबह का भूला अगर शाम को घर वापस आ जाए तो वो भूला नहीं कहलाता अपने घर जाओ और ऐसे ही प्यार महबबत से जिन्दगी भर साथ रहना शुक्रिया जादुगर दिलशेर शमशेर और बेटा जंगल से घर की दरब जाते हैं जादुगर खुश होकर हसता है